नमस्कार, जय श्री राम। मित्रों, आज हम एक कुंडली का विश्लेषण करने जा रहे हैं। यह कुंडली है हिमांशु मिश्रा जी की, जो दतिया निवासी हैं, मध्य प्रदेश में यह दतिया पड़ता है। इनका प्रश्न है, पंडित जी हमारी कुंडली में विवाह के योग हैं, अगर योग हैं तो शादी कब तक होगी? इनका केवल इतना ही प्रश्न था। और इन्होंने हमसे एक बात छुपाई है। इन्होंने हमसे यह बात छुपाई थी, इनका पहले विवाह हो चुका था और इन्होंने हमको नहीं बताया है कि हमारा विवाह हो चुका था। इन्होंने हमसे डायरेक्ट पूछा है हमारी कुंडली में शादी के योग कब तक है। लेकिन जब हमने कुंडली का विश्लेषण करना प्रारंभ किया तो हमने पाया कि इनकी कुंडली में दो विवाह के योग हैं। इस प्रकार से दो विवाह के योग हैं। पहली पत्नी का या तो तलाक हो गया होगा या फिर पहली पत्नी की किसी कारणवश मृत्यु हो गई होगी। इस प्रकार से इनकी कुंडली में दो विवाह के योग हैं। जब हमने कुंडली का विश्लेषण किया और उनसे पूछा क्या आपकी शादी हो गई है, तो पहले तो वह इधर उधर की बातें करने लगे। जब हमने उनसे दबाव बनाकर पूछा अगर आप हमसे कुंडली दिखवाना चाहते हैं तो आपको बताना पड़ेगा जो हम कह रहे हैं क्या वह सत्य है, तब उन्होंने स्वीकार किया कि हाँ पंडित जी यह वह सत्य है, हमारी पहली शादी हो चुकी है और हमारा तलाक हो गया है। तो हमने पाया कि जो हमने कुंडली में देखा वह सत्य था। उनको अब विश्वास हो गया है कि पंडित जी जो बताने जा बता रहे हैं वह सत्य बता रहे हैं। तो अब हम आपको इस कुंडली का विश्लेषण करने करेंगे और इस कुंडली के विश्लेषण के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि शादी के दो विवाह के योग कैसे देखे जाते हैं और आखिरकार इस कुंडली में ऐसी क्या स्थिति बनी कि इस व्यक्ति के दो विवाह होंगे। तो सबसे पहले तो मित्रों आप जो हम जन्म तिथि इस व्यक्ति की बता रहे हैं, हिमांशु मिश्रा जी की बता रहे हैं, इसको आप नोट कर लें। इनकी जन्मतिथि है 21 जून उन्नीस सौ तिरानवे, समय है तीन बजकर पंद्रह मिनट सुबह। इसको आप नोट कर लें और आप अपनी सॉफ्टवेयर में डालकर देखें और आप भी इस कुंडली का विश्लेषण करें। अगर आप ज्योतिष जानते हैं तो आप इस कुंडली का विश्लेषण करेंगे और पाएंगे कि इस व्यक्ति की कुंडली में दो विवाह के योग हैं या फिर नहीं है। तो जैसा कि हमने इसकी कुंडली को देखा तो कुंडली में हमने पाया कि इस व्यक्ति की कुंडली वृष लग्न की है।
वृष लग्न के साथ साथ लग्न में केतु विराजमान है। दूसरे भाव में मिथुन राशि पर सूर्य और चंद्रमा विराजमान है। तीसरे भाव में कर्क राशि पर बुध विराजमान है। चतुर्थ भाव में सिंह राशि पर मंगल विराजमान है। पंचम भाव में सिंह राशि पर क्षमा करें, कन्या राशि पर गुरु विराजमान है। छठे भाव में तुला राशि है, कोई भी ग्रह नहीं है। सप्तम भाव में वृश्चिक राशि पर राहु विराजमान है। अष्टम भाव में धनु राशि है, कोई ग्रह नहीं है। नवम भाव में मकर राशि है, कोई ग्रह नहीं है। दसम भाव में कुंभ राशि पर शनि विराजमान है, स्वराशि के हैं। एकादश भाव में मीन राशि है, कोई भी ग्रह नहीं है। और द्वादश भाव में मेष राशि है, यहाँ पर शुक्रदेव विराजमान है। अब हम बात करेंगे इनकी दो शादी के योग की। अब आप यहाँ पर गौर करिए, सप्तम भाव स्त्री का भाव होता है। वर की कुंडली में सप्तम भाव स्त्री का भाव होता है, स्त्री की कुंडली में सप्तम भाव वर का भाव होता है। इस तरह से आपको देखना है। तो सप्तम भाव में राहु देव विराजमान है, जो अलगाववादी ग्रह है। सप्तम भाव पर ही मंगल देव की दृष्टि है, सप्तम भाव पर ही शनिदेव की दृष्टि है और सप्तम भाव पर केतु देव की दृष्टि है। सीधा सीधा आप एक दृष्टि में देख सकते हैं, इस व्यक्ति के दो विवाह होंगे, दो नहीं हम तो कह सकते हैं तीन विवाह होंगे। और आप एक बात और गौर से देखें, केंद्र में एक भी ग्रह नहीं बैठा है। अगर केंद्र में कोई भी शुभ ग्रह बैठा हो, हमारे कहने का मतलब है केंद्र में अगर कोई भी शुभ ग्रह बैठा हो तो कुछ अशुभताएं कम हो जाती हैं, लेकिन केंद्र में चारों अशुभ ग्रह बैठे हैं, इस कारण से इस व्यक्ति के दो विवाह होंगे। एक विवाह तो हो गया है, तलाक हो गया है, और दूसरा विवाह ये करना चाहता है। इसके बाद आप ध्यान से देखेंगे तो शनि दसम भाव में है अपनी राशि पर, लेकिन शनि की दृष्टि जा रही है द्वादश भाव पर, जो सैया सुख है। तो इस व्यक्ति को सैया सुख में भी कमी महसूस होगी, इस कारण से भी इसकी पत्नी इसको छोड़कर चली जाएगी। ये दूसरा कारण है। अब मंगल आप देखिए, मंगल की दृष्टि सप्तम भाव पर है, मंगल की दृष्टि शनि पर भी है, मंगल की दृष्टि लाभ भाव पर भी है। तो अर्थात जो इनका सुख है, वैवाहिक सुख है, वह भरपूर नहीं है, सैया सुख भी नहीं है और दाम्पत्य जीवन का सुख भी नहीं है। इस कारण से भी इनका तलाक हो जाएगा या फिर किसी कारणवश इनकी पत्नी इनको छोड़कर चली जाएगी।
और सप्तम भाव में राहु हैं और केंद्र में केतु हैं, दोनों की आपस में दृष्टि है। तो सप्तम भाव में राहु के बैठने से दाम्पत्य जीवन में खटास आती है, तो इसका ये भी कारण है। तो इनका मुख्य कारण है केतु, मंगल, राहु और शनि। तो इस कारण से ही इनके दो विवाह के योग बन गए हैं। तो हमने सीधा दृष्टि देख करके ही कह दिया था आपका एक विवाह हो चुका है। तो उन्होंने स्वीकार करने में देरी लगाई थी, लेकिन स्वीकार कर लिया था कि हाँ हमारे दो विवाह, एक विवाह हो गया, दूसरे विवाह हम करना चाहते हैं। तो मित्रों इस प्रकार से आप देख सकते हैं। स्क्रीन पर आप देखिए 21 जून उन्नीस सौ तिरानवे, समय तीन बजकर पंद्रह मिनट सुबह। आप इसको अपने सॉफ्टवेयर में डालिए और देखिए, यह कुंडली आपके सामने खुलकर आ जाएगी और आप देख सकते हैं कि इस व्यक्ति के दो विवाह कैसे होंगे। तो यह था कुंडली का छोटा सा विश्लेषण। अब हम आपको बताते हैं दो विवाह के योग कैसे बनते हैं और तलाक के योग कैसे बनते हैं। आप कुछ ना देखिए, आप केवल इतना देखिए सप्तम भाव में अशुभ ग्रहों की दृष्टि है या फिर नहीं है। अगर सप्तम भाव पर अधिक अशुभ ग्रहों की दृष्टि होगी तो ऐसे व्यक्ति का दाम्पत्य जीवन सुखपूर्वक व्यतीत नहीं होगा, ऐसे व्यक्ति का तलाक हो जाएगा, किसी ना किसी कारणवश ये पति पत्नी साथ में नहीं रहेंगे, दूर ही रहेंगे। सप्तमेश, सप्तम भाव का जो स्वामी है वो किसी ना किसी प्रकार से अशुभ स्थिति में होगा, नीच राशि पर होगा, शत्रु राशि में होगा, पाप कर्तरी में होगा, अशुभ प्रभाव में होगा और उसी सप्तम भाव के स्वामी पर अशुभ ग्रहों की दृष्टि होगी तो ऐसी स्थिति में भी तलाक योग बन जाते हैं। सप्तम भाव में अलगाववादी ग्रह बैठे होंगे तब भी तलाक योग बनते हैं। नवमांश कुंडली में भी सप्तम भाव पीड़ित हो, सप्तमेश पीड़ित हो या सप्तम भाव को अशुभ ग्रह देख रहे होंगे और अधिक अशुभ ग्रह देख रहे होंगे तब भी तलाक योग बन जाते हैं। ये कुछ सूत्र हैं तलाक के, दो विवाह के योग के। हमने दो विवाह के योग के बारे में अलग से वीडियो बनाई है, आप उसको देख सकते हैं। तो मित्रों यह थी हिमांशु मिश्रा की कुंडली का विश्लेषण, जो इन्होंने हमसे प्रश्न पूछा था, इसका उत्तर हमने दिया था। तो आप भी देख सकते हैं कि इनकी कुंडली में दो विवाह के योग हैं कि नहीं है। अगर आप भी कुंडली देखना जानते हैं तो आप निश्चित ही समझ जाएंगे कि इस व्यक्ति की कुंडली में दो विवाह के योग हैं। तो मित्रों यह थी कुंडली विश्लेषण के बारे में छोटी सी जानकारी। अगर आपको यह जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगर आप भी अपनी कुंडली का विश्लेषण करवाना चाहते हैं तो जो स्क्रीन पर नंबर दिखाई दे रहा है, आप इस नंबर पर संपर्क करके अपनी कुंडली का विश्लेषण करवा सकते हैं। कुंडली विश्लेषण के लिए मात्र आपको तीन सौ रुपये का शुल्क जमा करना पड़ेगा। वास्तु संबंधित जानकारी चाहते हैं किसी भी प्रकार का मुहूर्त निकलवाना चाहते हैं, तब भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में ज्योतिष संबंधित, वास्तु संबंधित जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय श्री राम।